जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY में। दोस्तों, आप सभी को पता कल का जो हादसा हुआ है जिसमें हमारी तीनों सेनाओं के प्रमुख cds bipin rawat जी का जो शहीद हो गए हैं, अमर हो गए हैं इस देश की रक्षा में। आपको मैं बता दूं कि जिस चॉपर में वो सवार थे, यानी जिस Helicopter में, ये मी सेवनटीन वी फाइव है। आपको बता दूं इसको दुनिया का सबसे बेहतरीन और हर एक मौसम में उड़ने वाला विमान कहा जाता है, सबसे सुरक्षित विमान। जबकि मैं बता दूं इस विमान को रूस में बनाया जाता है और भारत ने 2008 में 80 इन हेलीकॉप्टर्स मी सेवनटीन वी फाइव का जो रूस से यानी जो सौदा था वो 130 करोड़ के लगभग का ये सौदा था, जिसमें 80 Helicopter इंडिया को देने थे, जिसकी पहली खपत 2013 में इंडिया में पहुंची और 2018 तक इसके पूरी के पूरे 80 के 80 Helicopter इंडिया में आ गए। जबकि मैं बता दूं कि इंडिया में इन Helicopter का, जो दुनिया के सबसे सुरक्षित माने जाने वाले Helicopter का कुछ खासा फायदा नहीं हुआ है। आपको मैं बता दूं इसके बारे में कि विमान पहली बार इस प्रकार क्षतिग्रस्त नहीं हुआ है। यही विमान 2017 में एक बार पहले ही इसी प्रकार से दुर्घटनाग्रस्त हुआ था, जिसमें 6 जवान शहीद हुए थे। उसके बाद 2018 में भी ये विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ, उस समय कोई भी सवार दुर्घटनाग्रस्त नहीं हुआ लकीली। और 2019 में जम्मू कश्मीर में इसी विमान के द्वारा एक और दुर्घटना हुई थी, जिसमें लगभग 7 जवान शहीद हो गए थे। और उसी विमान में कल की जो ये घटना है मी सेवनटीन वी फाइव के द्वारा, जिसमें bipin rawat के साथ उनकी धर्मपत्नी और बाकी और अदर जवान भी थे, जिनको आकस्मिक निधन हो गया है, जो देश के लिए सबसे बड़ी क्षति है। आपको मैं बता दूं, bipin rawat की एक बात कही थी इन्होंने, जब चीन और पाकिस्तान हमारे देश पर हैवी हो रहे थे उससे पहले, या पाकिस्तान के सर्जिकल स्ट्राइक, उसी समय इन्होंने एक बात कही थी। वो बात क्या थी मैं आपको बताऊं। इन्होंने कहा कि पहली गोली हमारी नहीं होगी, लेकिन जब गोलियां चलेगी तो हम गिनती भी नहीं करेंगे। एक इनकी सबसे खूबसूरत जो लाइनें थी जो सबके जहन में है और आप सबने सुनी होगी कि भारतीय सेना की बहुत सारे युवा मुझे कहते हैं कि हमको भारतीय सेना की नौकरी चाहिए, जबकि मैं कहता हूं कि भारतीय सेना कोई नौकरी का साधन नहीं है। अगर आपको भारतीय सेना में आना है तो यहाँ पर कठिनाइयां उठानी पड़ेगी, अपने देश के लिए मर मिटने तक तैयार होना पड़ेगा। अगर आपको नौकरी चाहिए आप रेलवे में जाइए और अदर सेक्टर करिए, अपना खुद का बिजनेस करिए। भारतीय सेना नौकरी का साधन नहीं है। bipin rawat की लाइन हर किसी बच्चे ने जो भारतीय सेना का सपना देखता है उन सब ने सुनी होगी। आज ये क्षति हमारे देश के लिए, हमारे लिए, ये मान के चलिए हिंदुस्तान के लिए बहुत ही बड़ी क्षति है। और इस प्रकार एक दुर्घटना होना बहुत ही क्वेश्चन खड़ी करती है इस प्रकार की डील पे।
साथ ही इस Helicopter पे जो दुनिया का सबसे सर्वश्रेष्ठ Helicopter माना जाता है, लाडलो मैं बता दूं कि इस विमान की खास बातें अगर ज्ञात करें हम तो ये साथ मतलब इंसान के साथ साथ लोडर गाड़ी भी लेके जा सकता है। साथ ही हर एक मौसम में उड़ने के लिए पर्याप्त है, यानी किसी भी मौसम में उड़ने के लिए इसको माना जाता है कि ये कोई से भी मौसम में उड़ सकता है। जबकि इंडिया में इसका जो फ्यूचर यानी जिसका इसका क्या बोलते हैं, इसका बायोडेटा ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है। इसको सभी चार हजार के जी पेलोड तक ये लेके उड़ सकता है और किसी भी मौसम में उड़ सकता है। लेकिन कल की ये घटना मुझे नहीं लगता कि इस विमान के लिए आगे बहुत ही अच्छा भविष्य है, क्योंकि हमारे देश का सबसे प्रमुख इंसान सेनाओं का cds bipin rawat, जिनकी हर एक लाइन आपने सुनी होगी, बहुत ही प्यारी और सुंदर, यानी आर्मी की तैयारी करने वाले हर एक बच्चे के दिल के जहन में उतरती है। ठीक है कि द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, राणा के हो तुम वंशज, फेंक जहां तक भाला जाए, दोनों तरफ लिखा हो भारत, सिक्का वही उछाला जाए। और उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में भारत इससे कहीं बेहतरीन Helicopter खुद से बनाएगा, जिन पे भारत की मोहर होगी। आज ये रूस के विमान जो क्षतिग्रस्त हुआ है, जो लगभग अस्सी इस प्रकार के जो विमान है, Helicopter है, जिनमें आज भारतीय सेना के प्रमुख या मुख्य लोग है, भारतीय दल के नेता हो गए या प्रमुख है, वो इन्हीं हेलीकॉप्टर्स का प्रयोग करते हैं। जबकि आप सोचिए कि एक इतना बड़ा झटका है। इनके अलावा उनके साथ में उनका रक्षा सलाहकार ब्रिगेडियर थे और भी कर्नल पोस्ट के व्यक्ति, वायुसेना के कुछ लोग थे। इनमें से केवल एकमात्र ऐसे व्यक्ति है जो अब तक अपनी जिंदगी और मौत से लड़ रहे हैं। तो लाड लो, ये विमान की पूरी डिटेल है, मैं आपको बताऊं और साथ ही बता दूं कि bipin rawat जैसा इंसान मुझे नहीं लगता कि इस दुनिया में या भारत में दोबारा कभी लौट के आ सकता है। लेकिन जो मातृभूमि पर मिटते हैं वो शहीद हो जाते हैं, अमर हो जाते हैं। भगत सिंह जी की कुछ लाइनें हैं, कौन सी कि मैं लिख रहा आगाज जिसका कल अंजाम आएगा, मेरे लहू का हर एक कतरा इंकलाब लाएगा, मैं रहूं या ना रहूं, मैं रहूं या ना रहूं, मेरे मरने के बाद वतन पर मिटने वालों का सैलाब आएगा। और लाडलों, उसी प्रकार की सोच रखने वाले bipin rawat जी को हम श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। और उनकी जो कमी है या उनकी जो छवि है, मुझे नहीं लगता कि जिंदगी भर हम इस देश में जितने भी लोग रहने वाले हैं उनकी इस अपने देश के प्रति या अपने राष्ट्र के प्रति जो राष्ट्रभक्ति है, देशभक्ति है, उसको कोई भूल पाएगा। जिस प्रकार शहीद आजम भगत सिंह के इतिहास लिखे हुए हैं, आज भी हर कोई, हर कोई जवान, हर कोई इस देश का नागरिक पढ़ता है, उसी प्रकार bipin rawat जी की जो जीवनी होगी उसको हर कोई पढ़ेगा। ठीक है, और ये सती बहुत ही बड़ी सती है हमारे देश के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आपकी भी आज आंखें दो दिन से नम होगी। और वो लाइनें हैं लता मंगेशकर के खान जो गाने की कि कुछ याद उन्हें भी कर लो जो लौट के घर ना आए, ए मेरे वतन के लोगों जरा आंख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी।
जय हिंद, जय भारत मेरे लाल।